बिसमेल रुक्मान दिर्वाहीम टोडेस्ट टॉपिक ओफ डिसकुशन इस प्रिपरेशन ओफ फार्मकालोजी इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूँ कि आपने फार्मकालोजी को दो दिन में कैसे कबर करना है कि अगर आपका फार्मकालोजी का पेपर है लास्ट के डेस है और लास्ट के दो दिन में पूरी फार्मकालोजी को कैसे रिवाइस करना है तो उसके लिए कुछ टिप्स और ट्रिक्स शेयर करने वाला हूँ अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर देना चैनल पनाई हो या पुराने हो लेकिन सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके ही जाना अब last के दो दिन में pharmacology को revise करना थोड़ा सा मुश्किल है लेकिन आप मुम्किन नहीं है लेकिन last के two days की revision के लिए आपको क्या करना पड़ेगा थोड़ा सा काम आपको पहले करना पड़ेगा अगर आप आज की तारीक देखते हो तो आज जो तारीक है वो है 21 नमंबर है सेंटर फगरा भी होगी admission भी होगा तो इस दो महिने में हम कह देते के two months को हम कर देते हैं 1.5 month यानि 45 days इस 45 days में 25 days तो pharmacology ही खा जाएगा तो मैं आपको वो बताने वाला हूँ जिसके जरीए आप pharmacology को दो दिन में revise कर सकते हो लेकिन इस दो दिन की review के लिए कुछ काम करना पड़ेगा during the preparation ठीक हो गया अब वो किस तरह से काम करना है आपको मैं बता देता हूँ आपको पता है कि UHS की recommended book mini cats नहीं है big cats नहीं है लेकिन हम सब सारे ही सारे almost 99.9% लोग mini cats नहीं पड़ते हैं सुरी हर चैप्टर के studio में फ्लो चार्ट होता है वहर चैप्टर के last में कोई आपको टेबल वाली summary होती है जब आप इस फार्मकोलेजी की बाते करते हो तो आपने करना कि है आपने चैप्टर को read करने के बाद इस summary को और इस फ्लो चार्ट को इन दोनों को fill कर देना है मैं इसके आप एक example दिखा दिखा दिता हूं अगर आप CNS फार्मकोलेजी में आते हो तो मैंने थोड़ा सा काम किया होगा है मैं आपको नजर आ रहा होगा जैसे अगर मैं एंटी सीजर वाला चैप्टर ओपन करता हूं यह चैप्टर ऐसा है जो बहुत सारे majority of the student को याद नही होता है तो मैंने क्या काम किया है मैंने इस टेबल के ओपर इस चैप्टर के तमाम content को ठाके यहां पर लिख दिया है अब इससे होगा किया इससे यह होगा कि next time इस चैप्टर को पढ़ना पड़ेगा तो मैं सिर्फ इस टेबल को और इस summary को देखूगा और जो इनको यहां यह summary, flow chart और extra notes इन तीनों को आपने prepare करना है इसके बाद फिर इसके mini cat sing लेपन को और बिग cat sing इन तीनों के एक review book है उसको बोलते हैं MBM Pharmacology and Theropatics पहले बता रहा हूँ यह कोई promotion वीडियो नहीं है यह उससे पैसे नहीं लिए कि इसको promote करूँ यह मैं आपको अपने experience के करना है और फिर इसके बाद आपने जो दूसरी book revise करनी है वो है यह वाली book ठीक है इस book के अंदर आपने flow chart मिल जाए गया आपको और जब आपको यह वाला material त्यार होगा cat sing वाला तो आपको यह book revise करने में बहुत ज़्यादा time नहीं लगेगा थोड़ सा time लगेगा बहुत जल्दी आप किताब को revise कर लोगे और सबसे last step आपके बास pharmacology यह का चार्ट होगा जिसके अंदर हमारे पूरी body की drugs का mention किया हुआ है आपने जब भी को topic पढ़ना है for example ANS पढ़ा तो ANS की drugs के नाम आपने इस flow chart से revise कर लेनी है और जब आपने पूरी preparation कर लेनी है तब आपने एक मरतबा इस पूरे flow chart को read करना है और जो ट्रॉक आपको मुश्किल लग रही है आपने उसको दुबारा अपने mini catson से या MBM pharmacology review से देख लेना है ठीक हो गया तो यह final last review होगी जो आप इस pharmacology chart और ट्रॉक क्लासिफिकेशन से करोगे पाई डाक्टर लिगा जाचोधरी ARC ठीक हो गया तो इन चार स्टेप से अगर आप pharmacology को त्यार करोगे तो आपको जरा से भी मुश्किल नहीं होगी और आप राम से pharmacology को prepare और पास कर सकते हो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना चैनल पनाई हो तो सब्सक्राइब कर देना थैंक्स वर वाचिंग इस वीडियो अलाह आपिस